Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? आई होप सभी मजे में होंगे और बढ़िया तरीके से दिवाली को एंजॉय करके पढ़ाई करने के लिए रेडी होंगे। चलो सो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा न्यू चैप्टर जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आप उससे बहुत ही बढ़िया तरीके से रिलेट करते रहोगे, ठीक है। चलो सो और अगर आप बॉय हो तो फिर तो बहुत ज़्यादा ही, ठीक है। चलो सो स्टार्ट करते हैं हमारा टेंथ स्टैंडर्ड हिस्ट्री का लेक्चर नंबर वन और कौन से चैप्टर का, सेवेंथ चैप्टर का, जो जिसका नाम है हमारा Sports and History. अब स्पोर्ट्स होता क्या है ये चीज़ को जानना है हमें इस चैप्टर के अंदर। साथ ही साथ स्पोर्ट्स का हिस्ट्री से क्या रिलेशन है, पहले के टाइम पर स्पोर्ट्स कैसे होते थे, अभी के टाइम पर स्पोर्ट्स कैसे होते हैं, ये सारी चीज़ें, स्पोर्ट्स के लिए बड़े-बड़े, अ, प्ले-, प्लेटफॉर्म्स कौन से हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को इस चैप्टर के अंदर बताया हुआ है। हम वही सारी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। चलो सो स्टार्ट करते हैं हमारा ये लेक्चर। और अगर आप सभी ने, अ, इससे पहले के और भी चैप्टर्स को नहीं देखा हुआ है तो जल्दी से जाकर चैप्टर वन से लेकर चैप्टर सिक्स तक के सारे चैप्टर्स को देखो, ताकि आपका बेसिक बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाए। और आप अगर लेक्चर्स को देख लोगे ना तो आप लोग जब भी, अ, एग्जाम में लिखोगे ना तो आपने अगर कोई याद नहीं किया होगा आंसर तो भी आप खुद से सोच सोच के भी लिख पाओगे। इतना ज़्यादा अच्छी तरह से हमने सारे टॉपिक्स को कवर अप किया है, ठीक है। चलो सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या बोला हुआ है कि स्पोर्ट्स क्या है। अब स्पोर्ट्स को अगर हम माने तो स्पोर्ट्स क्या है, स्पोर्ट्स एक कॉम्बिनेशन है। क्या है स्पोर्ट्स? एक कॉम्बिनेशन है। किस चीज का कॉम्बिनेशन है? एंटरटेनमेंट और फिजिकल एक्सरसाइज। जो हमारा फिजिकल एक्सरसाइज होता है। अब अगर, अ, जस्ट सपोज कि आप बैडमिंटन खेल रहे हो तो आप कैसे खेलोगे? ऐसे ऐसे आप खेलोगे, ठीक है। इससे क्या हो रहा है, आप इधर भाग रहे हो, आप उधर भाग रहे हो, आप हाथ ऐसे कर रहे हो, तो इससे क्या हो रहा है, आपका हैंड एक्सरसाइज भी हो रहा है, लेग एक्सरसाइज भी हो रहा है, है कि नहीं? तो ये क्या है, ये आप, और इससे आपको क्या मिल रहा है, बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही है, आपको खेलते टाइम फेस पे स्माइल आ रहा है, आप किसी को हरा रहे हो, आप कंटिन्यूस खेल रहे हो, आपको बहुत टाइम के बाद ब्रेक मिला है खेलने के लिए, तो आपका माइंड क्या हो जाएगा, एकदम रिफ्रेश हो जाएगा। तो ये चीज़ें क्या कर रही है, ये चीज़ें हमारे मेंटल हेल्थ को एकदम स्ट्रॉन्ग करती है। तो ये क्या है, यही है हमारा इम्पोर्टेंस ऑफ स्पोर्ट्स, कि स्पोर्ट्स हमारे लाइफ में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर स्पोर्ट्स नहीं होगा तो हमारा जो मेंटल हेल्थ है वो धीरे-धीरे ख़राब होना शुरू हो जाएगा, हम थके थके रहने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि हमारा फिजिकल एक्सरसाइज नहीं हो पाएगा। चाहे आप जिम में जाए।
आप जिम में जाते हो तो आप बहुत मज़े के साथ नहीं एक्सरसाइज कर पाते हो। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत उठाना पड़ता है, हमें तकलीफ होती है। बट वही अगर आप लोगों को बोल दिए दो घंटा जाओ क्रिकेट खेल के आओ, तो आप बहुत मज़े से खेलोगे। अगर आपको पूरा दिन पूरा रात छोड़ दिया तो भी आप कंटिन्यू खेलोगे। बैडमिंटन खेल सकते हो, कबड्डी खेल सकते हो और बहुत सारी अलग अलग गेम्स को खेल सकते हो। क्यों? क्योंकि उन गेम्स को खेलने में आपको मज़ा आता है और उस चीज़ को ही हम क्या कहते हैं, ये क्या है, ये हमारा कॉम्बिनेशन है। किस चीज़ का कॉम्बिनेशन? एंटरटेनमेंट का एंड अ फिजिकल एक्सरसाइज का। तो इन दोनों को मिलाकर क्या बन जाता है, इन दोनों को मिलाकर बनता है हमारा स्पोर्ट्स। ठीक है, चलो तो हमारा यहाँ पर स्पोर्ट्स होता क्या है ये चीज़ तो ज़रूर से अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा आप सभी को। ठीक है, अब हम लोग अगर आगे बढ़े टॉपिक के बारे में तो हमें यहाँ पर क्या पूछा हुआ है, इंपॉर्टेंस ऑफ स्पोर्ट्स। ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स की क्या अहमियत है, स्पोर्ट्स हमारे लाइफ में क्यों इंपॉर्टेंट है, स्पोर्ट्स किस लिए इंपॉर्टेंट है। अब जस्ट सपोज अगर आप सभी को बोला जाए कि तुम ना चार घंटे पढ़ाई करो, ठीक है, तुम चार घंटे कंटिन्यूस पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई करते जा रहे हो करते जा रहे हो, उसके बाद आप लोगों को अगर एक घंटे के लिए या दो घंटे के लिए आप सभी को थोड़ा सा बाहर खेलने के लिए जाने देंगे तो कैसा लगेगा आपको? अगर आप क्रिकेट खेल के आ जाओगे, अगर गर्ल्स होगी तो वो थोड़ा सा आ, आ, बैडमिंटन खेल के आ जाएगी, या फिर अगर उनको पसंद होगा तो वो खो खो या कबड्डी खेल के आ जाएगी, तो उन्हें कैसा लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा, है कि नहीं? अगर आप लड़का हो या लड़की हो, कोई भी हो, तो स्पोर्ट्स सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। स्पोर्ट्स क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि वो हमारे माइंड को रिफ्रेश करता है और हमारा माइंड और ज़्यादा अच्छी तरह से पढ़ाई में लग पाता है उस टाइम पर। जब आपको एक लंबे पढ़ाई के बाद आपको एक छोटा सा ब्रेक मिल जाता है, उस ब्रेक के बीच में जब आप खेल लेते हो, जब आप थोड़ा सा माइंड को एंटरटेन कर लेते हो, मीन्स अगर आप कोई भी गेम, आपका पसंद का कोई भी गेम हो, उस चीज़ को आप खेल के आ जाओ तो आपका माइंड अपने आप रिफ्रेश हो जाता है। भले ही आपका बॉडी थोड़ा सा थक जाएगा, आपका बॉडी बहुत ही लो फील होगा आपको बॉडी से, लेकिन लेकिन आपका माइंड एकदम अच्छी तरह से फ्रेशली वर्क करना शुरू कर देगा। क्यों? क्योंकि आपका माइंड रिफ्रेश हो चुका है, अब उसे काम करने में और अच्छा लगेगा और मज़े के साथ और रिलैक्स होके आप काम कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ों के लिए हमारा जो स्पोर्ट्स है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे लाइफ में, हमारे डेली लाइफ में। तो ये सारी चीज़ें हमें रिलैक्स होने में हेल्प करता है, हमें रिफ्रेश होने में हेल्प करता है, हमें फिजिकली स्ट्रांग होने में हेल्प करता है। अब जस्ट सपोज अगर आप लोग किसी भी एथलीट को देखोगे, किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन को देखोगे, तो स्पोर्ट्स उस वो स्पोर्ट्स पर्सन को आपको देख के, जैसे सबके फेवरेट विराट कोहली, अगर आप उनको देखोगे उनका चार्म ही अलग होता है, है कि नहीं? उनको देख के ऐसा लगता है कि वाह, कितने फिजिकली कितने बढ़िया फिट है, कितने यंग दिखते हैं वो। उसी के साथ साथ अगर आप लोग रोनाल्डो को देख लो, उनकी एज बहुत ज़्यादा है बट फिर भी देखो आप उनको कितने एकदम ऐसा लगता है ना बॉडी कितना सॉलिड बॉडी है है कि नहीं। वैसी बॉडी बॉडी आप जिम में भी जाकर बना सकते हो बट मेंटली उतना स्ट्रांग आप नहीं बन सकते हो, ठीक है, उतना शार्प आप नहीं बन सकते हो, है कि नहीं। सो वो वो चीज़ें आपको स्पोर्ट्स खेल कर, स्पोर्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को ट्राई कर कर, यही सारी चीज़ें करने के बाद ही आपका माइंड इतना ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। जैसे सपोज अगर आप किसी भी चेस प्लेयर को देखोगे तो उनका माइंड बहुत ही शार्प होता है, क्योंकि वो अपने गेम के अंदर किसका इस्तेमाल करे, वो अपने गेम के अंदर अपने माइंड का इस्तेमाल कर रहे हैं, कि नहीं। अगर आप किसी भी रनर को देखोगे तो उनका जो लेग होता है, उनका जो बॉडी होता है बहुत स्ट्रांग होता है। क्यों? क्योंकि वो रोज़ प्रैक्टिस कर रहे हैं, उस चीज़ को रोज़ ट्राई कर रहे हैं, अपने लेग्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए रोज़ ट्राई कर रहे हैं कि नहीं, वो इसके वजह से उनके लेग्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से जो स्पोर्ट्स पर्सन्स होते हैं उनका बॉडी बहुत ज़्यादा फिजिकली एकदम स्ट्रांग होता है, तंदुरुस्त होता है, उनका फिजिकल एक्सरसाइज बढ़िया तरीके से होता है, माइंड उनका शार्प होता है, ठीक है। सो यही सारी चीज़ें आप लोगों को बताई हुई है कि यही सारी चीज़ें क्या है हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए ये जो स्पोर्ट्स है ये हमारे लाइफ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले है। चलो I hope so सबको क्लियरली समझ में आ रहा होगा, ये हमारे माइंड को रिलैक्स करता है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ेंगे हम लोग हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है बच्चों हमारा, टाइप ऑफ स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स के कौन से टाइप होते हैं वो चीज़ हमें यहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है। तो टाइप ऑफ स्पोर्ट्स में क्या हो जाएगा, आपने बचपन से देखा हुआ है, बचपन से सुना हुआ है, हमने क्या सुना हुआ है, एक तो इंडोर गेम होता है और एक तो क्या होता है आउटडोर गेम होता है, है कि नहीं। स्पोर्ट्स में दो टाइप हो जाते हैं, ठीक है, गेम्स के दो टाइप हो जाते हैं। कौन से दो टाइप हो जाते हैं, इंडोर गेम और आउटडोर गेम। इंडोर गेम क्या होता है, ऐसा गेम जो कि हम बैठकर हमारे घर के अंदर में खेलते हैं, हमारी चार दीवारी के अंदर में खेलते हैं, ऐसे सभी गेमों को हम क्या कहेंगे, ऐसे सभी गेमों को हम क्या कहते हैं, ऐसे गेम्स को हम इंडोर गेम कहते हैं, ठीक है। और वही उसी का अपोजिट जो गेम हम बाहर खेलते हैं, हमारे घर के बाहर खेलते हैं, तो वो सारी गेम्स किसके अंदर आ जाते हैं, आउटडोर गेम गेम के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। हमारे हमारे घर के बाहर वाले सारे गेम्स किसके अंदर आते हैं, आउटडोर गेम के अंदर आते हैं, ठीक है। अब ये जो आउटडोर गेम है उसके अंदर टाइप है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हमारे इंडोर गेम को, ठीक है। तो इंडोर गेम के अंदर आप लोग को, आप लोगों ने कभी चेस खेला है? यस ऑफ कोर्स, इजी है, हम हमेशा खेलते हैं, है कि नहीं। आ, आपने लॉकडाउन के पीरियड में जम के लूडो खेला है? यस, ज़रूर से खेला होगा, है कि नहीं। तो ये जो चीज़ें हैं ये थोड़ी सी कॉमन चीज़ें हैं सबके घर में, चेस, कैरम और लूडो, ये चीज़ें सबसे ज़्यादा अवेलेबल होती है और इंसान सबसे ज़्यादा प्ले इसी को करता है, क्योंकि ये जो लॉकडाउन का पीरियड था, जब लॉकडाउन लगा था तभी मैं टेंथ स्टैंडर्ड में थी, तभी मेरा टेंथ का एग्ज़ाम कंप्लीट हो गया था। तो वो जो टाइम था ना, मुझे ऐसा लगता था ना कि ना अब मैं पूरी लाइफ लूडो ही खेलती रहूँगी क्या, अब मैं टेंथ पास रह जाऊँगी क्या, मैं इसके आगे पढ़ाई नहीं कर पाऊँगी क्या, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस था मुझे। बट आगे अच्छा हुआ कि सब खत्म हुआ और हम बहुत आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है।
तो जो मल्टीपल गेम्स होते हैं जो कि हम घर के अंदर, ये जो इंडोर गेम है ना उसकी अहमियत, उसकी वैल्यू ना जब लॉकडाउन लगा हुआ था तभी सबको पता चला, क्योंकि बाहर जाओ तो डंडे पड़ते हैं, घर के अंदर बैठ के वही सब कर, कर सकते हैं हम लोग, है कि नहीं। तो जो लूडो हो जाता है, उसके बाद चेस हो जाता है, उसके बाद बहुत सारी अलग अलग गेम्स, जैसे आ, आपने पासा देखा है, ये पासे की गेम जो आ, इसने खेला गया, महाभारत में खेला गया था। महाभारत किसकी वजह से हुआ? वो पासे के गेम की वजह से ही हुआ था, है कि नहीं। शकुनी मामा, शकुनी मामा ने वो ऐसे करके फेंकते हैं, वो क्या है, वो एक तरह से पासे का गेम होता है, ठीक है। उसके बाद और भी बहुत सारे गेम्स, जैसे आ, अगर हम लोग इंडोर गेम, मैंने इंडोर गेम यहाँ पर लिखा ही हुआ नहीं है, ठीक है। सो नेशनल और इंटरनेशनल हमने आउटडोर गेम्स लिखा हुआ है। तो चलो देखते हैं यहाँ पर हम, तो इंडोर गेम के अंदर क्या कौन से कौन से गेम आ जाएंगे। जैसे आपने आ, ये सब जो मैंने अभी आप लोग को बताया हुआ था। उसके बाद आ, आपने ये गेम खेला है गुड्डा गुड़िया वाला, जो गर्ल्स ने ज़्यादा खेला होगा, है कि नहीं। गर्ल्स को ये बहुत अच्छी तरह से पता होगा कि वो गुड्डा गुड़िया की शादी करवाना, उसके घर में पूरा वो सब मंडप बनाना, खाने बनाना, खाने खिलाना, ऐसी बहुत सारी जो सुंदर सुंदर चीज़ें हम लोग करते हैं। तो वो गुड्डे गुड़िया वाले गेम्स जो होते हैं वो किसके अंदर आ जाता है, इंडोर के अंदर आ जाता है। कैरम आ जाता है इंडोर के अंदर, उसके बाद चेस आ जाता है, लूडो आ जाता है, पासे का गेम आ जाता है। तो ऐसी बहुत सारी वेरियस डॉल टॉयज़ वाले जो गेम्स होते हैं वो सारे गेम्स जो यूजुअली गर्ल्स खेलती है, तो ऐसे बहुत सारे गेम। उसके बाद आ, आ, चौकू बारह, चौकू बारह एक गेम है, पता नहीं, जो लूडो के जैसा होता है, एज अ इंडियन के अंदर, इंडिया के अंदर हम लोग लूडो को उसे मानते हैं, ठीक है। सो ये लूडो जो है सबसे पॉपुलर गेम हम लोग मानते हैं इसको। उसके बाद आ, सागर गोटे, सागर गोटे, ठीक है, सागर गोटे है ये एक तरह से आ, जो हम लोग वो स्टोन का, स्टोन का खेलते हैं, ऐसे आ, जो सी स्टोन होता है ना, ये आ, क्या बोलते हैं उसे, क्या तो बोलते हैं उसे, तो वो उसे लेके आते हैं, उसके बाद ना ऐसे ऐसे हाथ में ऐसे ऐसे करके ऐसे फेंकते हैं, ठीक है। सो वो उल्टा और सीधा आ रहा है, उससे उस गेम को बनाया जाता है, गेम को खेला जाता है। सो वो वाला गेम हो गया। सो ये सारी मल्टीपल चीज़ें ना हम लोग घर के अंदर बैठ के खेलते हैं, शांति से बैठ कर खेलते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे गेम्स जो होते हैं ये इसके अंदर आ जाता है, ठीक है। चलो आई होप सो सबको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि इंडोर गेम्स कौन कौन से हैं, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग हमारे आउटडोर गेम की तरफ। आउटडोर गेम मीन्स हमारे डोर के आउट जो गेम होता है उसे हम क्या कहेंगे, आउटडोर गेम कहेंगे, ठीक है। तो outdoor game, outdoor game is equals to boys. क्यों? क्योंकि बॉयज को आउटडोर गेम बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ऐसा नहीं है गर्ल्स को भी बहुत ज़्यादा पसंद होता है, मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो गर्ल्स को भी बहुत ज़्यादा ही पसंद होता है, ठीक है। चलो सो आउटडोर आउटडोर गेम को हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, टू पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एक तो इंडियन गेम है, इंडियन जो इंडियन हमारा नेशनल, हमारा इंडियन गेम, ठीक है।
इंडियन गेम और दूसरा क्या है हमारा इंटरनेशनल गेम, ठीक है। तो अब जो ये गेम है, जो ये आउटडोर गेम है, वो दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है। कौन से दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है? मतलब इंडियन नेशनल गेम्स, हमारे जो इंडियन गेम्स है वो सारे हमारे गेम्स, उसके बाद जो इंटरनेशनल जो गेम्स होते हैं वो सारे गेम्स, ठीक है। सो अगर हम लोग आउटडोर की बात करें तो आउटडोर में जो कुछ पॉपुलर गेम्स है, जैसे अगर हम लोग इंडियन की बात करें, ठीक है, सो इंडियन की बात अगर हम लोग करेंगे, इंडियन गेम्स की बात अगर हम लोग करेंगे तो इंडियन गेम्स में सबसे पॉपुलर हमें दिखाई देता है लंगड़ी। लंगड़ी का कंपटीशन बहुत लंबे आगे आगे जाता है। आप लोग अगर स्कूल्स में होंगे तो बहुत सारे स्कूल्स में ये कंपटीशन होता है और बहुत आगे तक आप जा सकते हैं, नेशनल लेवल पर भी जा सकते हैं आप लंगड़ी कॉम्पिटिशन्स में। तो ये जो लंगड़ी का गेम होता है, एक टांग पे से ऐसे कूद कूद के कूद कूद के बहुत मज़ा आता है। तो ये गेम हमने भी बहुत बचपन में खेला हुआ है, स्कूल में खेला हुआ, बहुत पैर में दुखता है। तो ये लंगड़ी का गेम हो गया, उसके बाद आ, कबड्डी का गेम हो गया, उसके बाद खो खो हो गया, फिर लगोरी हो गया, फिर गिल्ली डंडा हो गया, उसके बाद और भी बहुत सारे गेम्स होते हैं, बहुत सारी मल्टीपल चीज़ें होती है हमारे इसके अंदर भी आ जाता है, ठीक है। सो उसके बाद भिंगाड़ी एक गेम है, उसके बाद आ, फुगड़ी हो गया, उसके बाद जिम्मा हो गया, फुगड़ी, जिम्मा, ये सब कुछ पॉपुलर गेम्स है। तो ऐसे मल्टीपल गेम्स जो है, ये सारे गेम्स इंडिया के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से खेला जाता है, सबसे ज़्यादा खेला जाता है इन कुछ अलग अलग गेम्स को, ठीक है। ये सारे गेम्स मैंने भी खेला, आप सभी ने भी खेला होगा, मज़ा आएगा, है कि नहीं। तो आ, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना कि आपने इसमें से जो ये हमारा इंडियन पॉपुलर गेम्स है, इनमें से आपने कौन कौन सा खेला है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा इंटरनेशनल गेम, ठीक है। इंटरनेशनल गेम, इंटरनेशनल गेम जो गेम हम यहाँ पर भी खेलते हैं, ठीक है, कॉमन हो गया है, सभी जगहों पर खेलते हैं, बट वो ज़्यादा पॉपुलर है इंटरनेशनल लेवल पर, ठीक है। दूसरे कंट्रीज़ में ये बहुत ज़्यादा फेमस है, तो हमारे इंडिया के अंदर भी बहुत ज़्यादा ही फेमस है, ठीक है। हम भी नॉर्मली यहाँ पर बहुत खेलते हैं, ठीक है। चलो, तो कौन से गेम है वो? टेबल टेनिस। टेबल टेनिस आप सभी ने भी खेला होगा, मैंने भी खेला हुआ है, बट मुझे खेलने आया नहीं, <laughs> ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है हॉकी। हॉकी हॉकी मैंने नहीं खेला है, आपने खेला है तो आप मुझे बताना, ठीक है। तो ये जो इंटरनेशनल गेम्स है, ये कुछ गेम्स है यहाँ पर। सबसे पहले हमारा ये टेबल टेनिस, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा हॉकी, उसके बाद है क्रिकेट। क्रिकेट सबसे ज़्यादा पसंद है हमारे इंडियंस को, है कि नहीं। तो क्रिकेट हो गया, उसके बाद फुटबॉल हो गया, फुटबॉल हम हमेशा अपने स्कूल कॉलेजेस में खेलते ही हैं। उसके बाद आ गया हमारा गोल्फ, ठीक है। गोल्फ आप सभी ने खेला होगा, बट मैंने नहीं खेला है। उसके बाद आ जाता है पोलो, उसके बाद एक्सेट्रा। फिर कुछ वो मैराथन में जो रेसेस होते हैं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट रेसेस होते हैं, hundred metre race, two hundred metre race, thousand metre race, है कि नहीं, थ्री थाउजेंड मीटर रेस। तो ऐसे बहुत सारे रेसेस होते हैं। रेस में भी लेवल होता है, लो लेवल का रेस होता है, उसके बाद मिडल लेवल का होता है, फिर हाई लेवल का होता है। सो ऐसे आ, उसमें लेंथ वाइज होता है। सो पहले अगर आप लो लेवल में कर रहे हो तो आप थोड़ा से आ, कम लेंथ की दूरी, कम दूरी आप तय करोगे उसमें रेस में दो हज़ार सौ या दो सौ का, उसके बाद अगर आप पाँच सौ या हज़ार का करोगे, फिर थ्री थाउजेंड का करोगे, तो ऐसे बहुत ऐसे रेसेस में भी बहुत सारे अलग अलग टाइप्स होते हैं, ठीक है। चलो, सो आई होप सो सबको क्लियरली समझ में आ गया होगा। ये कुछ हमारे गेम्स थे, ये कुछ स्पोर्ट्स थे जो कि हमारे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में। उसके साथ साथ स्केटिंग, स्केटिंग जो है ये भी इंटरनेशनल लेवल पर, ये मतलब दूसरी कंट्रीज में स्केटिंग भी बहुत ज़्यादा किया जाता है, हमारे यहाँ पर भी किया जाता है, कॉमन हो गया है अभी, ठीक है। सो ऐसे बहुत सारे अलग अलग गेम्स को खेला जाता है, ठीक है। चलो, सो आई होप सो सबको क्लियरली समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया तो क्या करना है, वीडियो को लाइक ज़रूर से करना है और अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना है, और अगर कोई भी डाउट हो तो मुझे इंस्टा पे मैसेज करना है। ये है मेरी आईडी प्रिया मिश्रा आर, ठीक है, ये मेरी इंस्टा आईडी है। अगर आप सभी को कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे यहाँ पर मैसेज कर, ठीक है। चलो, सो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।